हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब बढ़िया ही होंगे। वेल दोस्तों, पुराने जमाने में कई राजा महाराजा हुआ करते थे और शासन करते हुए लोगों का ख्याल भी रखते थे, यानी प्रजा की इच्छा का मान भी करते थे। वहीं कुछ ऐसे भी थे जो प्रजा पर अत्याचार करते थे। कुछ अपनी महानता के लिए प्रसिद्ध हैं तो कुछ अपनी क्रूरता की वजह से जाने जाते हैं। दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूँ कि दुनिया का सबसे बड़ा तानाशाह राजा कौन था, तो शायद आपके दिमाग में कई राजाओं के नाम आ जाएँगे। लेकिन अगर आपसे दुनिया के सबसे <laughs> क्रूर रानी का नाम पूछा जाए तो आप सोच में पड़ जाएँगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी ही रानी के बारे में बात करने वाले हैं जिसने क्रूरता और अत्याचार के मामले में बड़े से बड़े राजाओं को भी पीछे छोड़ दिया था। इस तानाशाही रानी के बारे में आप सोच भी नहीं सकते। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रानी ranavalona के बारे में, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मेडागास्कर की रानी ranavalona इतिहास की सबसे खतरनाक रानी मानी जाती है। ऐसा माना जाता है कि रानी ranavalona ने अपने साम्राज्य की 50% आबादी को मौत के घाट उतार दिया था। रानी को अपनी प्रजा पर अत्याचार करते समय बड़ा मजा आता था, इसलिए वो नए नए प्रयोग करती थी और लोगों को कच्चे मुर्गे की खाल खाने को कहती थी। और जो कोई उसके आदेश का पालन नहीं करता था, जो कोई कच्चे मुर्गे की खाल नहीं खाता था, उसको उबलते हुए तेल में डाल दिया जाता था। रानी ranavalona को हमेशा लगता था उसके साम्राज्य में बहुत सारे लोग विद्रोह करने वाले हैं, इसलिए वो लोगों की वफादारी परखने के लिए तरह तरह के पागलपन किया करती थी। रानी ranavalona का जन्म सन 1778 मेडागास्कर साम्राज्य में हुआ। हम आपको बता दें कि रानी का जन्म मेडागास्कर के शाही परिवार में नहीं हुआ था। रानी ranavalona का मेडागास्कर की गद्दी का सफर बहुत ही रोमांचकारी है। जन्म के बाद रानी ranavalona का नाम रनवा रखा गया। जब रनवा का जन्म हुआ तो उसी समय मेडागास्कर साम्राज्य में बगावत वो कर रहे थे और मेडागास्कर की राजा को मारने की योजनाएँ बनाई जा रही थीं। लेकिन रनवा के पिताजी को इस योजना के बारे में कहीं से पता चल गया और उन्होंने अपनी वफादारी दिखाते हुए मेडागास्कर के राजा को इसके बारे में बता दिया, जिसके कारण राजा और भी सावधान हो गए और उनके हत्या का प्लान फेल हो गया। राजा रनवा के पिताजी की वफादारी से बहुत खुश हो गए और उसने अपने बेटे की शादी रनवा से करने का ऐलान कर दिया। राजा के बेटे का नाम प्रिंस रैदामा था। राजा ने रनवा के पिताजी को भरोसा दिलाया कि रनवा ही रैदामा की मुख्य पत्नी कहलाएँगी। सन 1810 में राजा ऑन्ड्रियन मोनिमेरियन का निधन हो गया और अब राजकुमार रैदामा राजा बन गए। अपने पिता की मृत्यु के बाद रैदामा ने अपने आधुनिक 19वीं शताब्दी के विचारों और तरीके के साथ देश में बदलाव लाया। अठारह में रानी ने खुद को मेडागास्कर की महारानी घोषित किया और उसने तुरंत अपने सभी प्रतिद्वंदियों को मार डाला, जिसमें उसका भतीजा राकाटोप भी शामिल था। उसने राकाटोप की मां को भी बंदी बना लिया और उसे मौत के घाट उतार दिया। यह आतंक राज्य के शाही सदस्यों की ओर इस रानी द्वारा उठाए गए एक राजनीतिक प्रभुत्व वाला कदम था। एक अगस्त 1828 को उन्हें मेडागास्कर की रानी घोषित कर दिया गया और अगले जून में उन्होंने एक गुप्त परिग्रहण समारोह किया, जिसमें उनके शरीर को एक ताज़ा मारे गए बैल के खून से अभिषेक किया गया था। हालाँकि उसके विशाल राज्याभिषेक में यूरोपीय स्वाद अधिक था, क्योंकि उसने एक फ्रांसीसी सम्राट की पोशाक पहनी थी। उस समय तक उसने अपने संभावित प्रतिद्वंदियों को बेरहमी से समाप्त कर दिया था। राकोतोबे को मौत के घाट उतार दिया गया था और राकोटोबे की मां, ताकि शाही महिला का खून बहाकर एक वर्जना को न तोड़ा जा सके, भूख से मर गईं। राकोटोबे के अधिकांश रिश्तेदारों को इसी तरह की भीषण मौतें मिली। कभी मत कहो, ranavalona ने अपने राज्याभिषेक पर भीड़ से मांग की। वो केवल एक कमजोर और अज्ञानी महिला है। वो इतने विशाल साम्राज्य पर कैसे शासन कर सकती है? मैं यहाँ शासन करूँगा। सौभाग्य के लिए मेरे लोग और मेरे नाम की महिमा। मैं देवताओं को नहीं बल्कि अपने पूर्वजों की पूजा करूँगा। समुद्र मेरे राज्य की सीमा होगी और मैं अपने राज्य के एक बाल की मोटाई को कम नहीं करूँगा। वो एक महिला शासक थी। अपने आप में इतनी उल्लेखनीय नहीं थी वो, क्योंकि मेरिना संस्कृति में एक मजबूत मातृवंशीय तत्व था जो आंशिक रूप से पुरुष प्रधान लिंग भूमिकाओं से ढका हुआ था, जो अरब दुनिया से मेडागास्कर आए थे। लेकिन जिस गति से ranavalona अपने शासन को मजबूत करने के लिए आगे बढ़ी, वो उल्लेखनीय थी। उसने राडामा के अधिकांश सुधारों को तेजी से रद्द कर दिया और अंग्रेजी और फ्रांसीसी प्रतिनिधियों के साथ व्यापार समझौतों को समाप्त कर दिया। एक फ्रांसीसी नौसेना बल द्वारा परिणामी हमले को रद्द कर दिया, आंशिक रूप से आक्रमणकारियों पर मलेरिया के एक आकस्मिक हमले के लिए धन्यवाद। मेरिना समाज को इसकी पारंपरिक संरचना में बहाल किया गया था और जिन लोगों पर प्रतिरोध का संदेह था उन्हें टेंजिना नामक एक सदियों पुरानी वफादारी परीक्षा दी गई। टेंजिना एक जहरीला अखरोट था जिसके कारण खाने वाले को उल्टी हो जाती थी। संदिग्धों को चिकन की खाल के तीन टुकड़े खाने के लिए मजबूर किया गया और अपनी बेगुनाही दिखाने के लिए उन तीनों को उल्टी करनी पड़ी। प्रगतिशील विच्छेदन द्वारा यातना के साथ अधिक गंभीर आरोप लगाए गए। एक दुर्भाग्यपूर्ण व्यक्ति को टंगेना से गुजरना अनिवार्य था। वो एक उच्च पदस्थ सैनिक अधिकारी और ranavalona का पूर्व प्रेमी था, जिसका नाम एंड्रियान मिहाजा था। हो सकता है कि वो ranavalona के शासनकाल के शुरुआती वर्षों में पैदा हुए एक बेटे का पिता रहा हो। ये बिल्कुल स्पष्ट नहीं है कि कब, लेकिन जब वो किसी अन्य महिला के साथ रोमांटिक रूप से जुड़ा हुआ था तो उसके खिलाफ हो गई। एंड्रियान मिहाजा परीक्षण से इनकार कर देता है और गले में भाला था, क्योंकि उसने अपने जल्लाद को निर्देश दिया था कि भाला उसके शरीर में कहां प्रवेश करना चाहिए। मेडागास्कर के विभिन्न हिस्सों में रहने वाली मेरिना के अलावा अन्य जनजातियों को उसके शासन के तहत नुकसान उठाना पड़ा, क्योंकि उनके सैनिकों को उनके पराजित गांवों में वार्षिक लूट यात्रा करने के लिए स्वतंत्र लगाम दी गई थी। यूरोप के ईसाई मिशनरियों ने भी ranavalona की शक्ति को उनकी गतिविधियों पर प्रतिबंधों की एक श्रृंखला के रूप में महसूस किया। हालाँकि पहले ranavalona मिशनरियों के साथ टकराव से सावधान थे। वो यूरोपीय शक्तियों के साथ सीधे संघर्ष में प्रबल होने की उम्मीद नहीं कर सकती थी और उसे उस आय की आवश्यकता थी जो उनके कुटीर उद्योगों से उत्पन्न होती थी। ईसाई धर्म जो आज मेडागास्कर के लगभग आधे निवासियों द्वारा प्रचलित है, प्रभाव में बढ़ता रहा, क्योंकि मिशनरियों ने यूरोपीय स्कूलों की स्थापना की और एक मालागासी अंग्रेज़ी शब्दकोश संकलित किया। ranavalona ने अपने आंतरिक घेरे में एक यूरोपीय को अनुमति देने का एक चतुर निर्णय लेने के बाद उस स्थिति को बदल दिया। एक युवा फ्रांसीसी भाग्य शिकारी, जिसका नाम जीन लेबोर्डे था, जो 1831 में एक जहाज़ की तबाही के बाद किनारे पर तैर गया था। लेबोर्डे और ranavalona के बीच रोमांटिक होने के साथ साथ राजनीतिक संबंध भी हो सकते थे। उन्हें उनके बेटे राकोतो, भविष्य के राजा रादामा, उसके पिता के रूप में भी प्रस्तावित किया गया है। लेबोर्डे के व्यवहारिक ज्ञान की चौड़ाई अधिक महत्वपूर्ण थी। धातु विज्ञान, युद्ध सामग्री और इंजीनियरिंग की व्यापक समझ रखने वाले एक सरल व्यक्ति। उन्होंने एंटानानारिवो की राजधानी से कुछ मील की दूरी पर मानता साउ नामक एक कारखाने के शहर के निर्माण का निर्देश दिया। वहाँ उन्होंने ranavalona की सेना के लिए न केवल बंदूकें और बारूद के निर्माण का पर्यवेक्षण किया, बल्कि साबुन, रेशम, चीनी मिट्टी की चीज़ें और अन्य वस्तुओं का भी, जिनके लिए राज्य को पहले व्यापार करना पड़ता था। उन्होंने सी का निर्देशन भी किया। ranavalona अब समृद्ध होने के साथ साथ शक्तिशाली भी थे और 1830 के दशक में घर में राजनीतिक उथल पुथल से विचलित फ्रांसीसी सेना ने देश में पैर जमाने के अपने प्रयासों को पूरी तरह से छोड़ दिया था। मालागासी लोगों द्वारा उसे शक्तिशाली देवताओं के पक्षधर शासक के रूप में माना जाता था और अब उसने अपना ध्यान यूरोपीय प्रभाव के अंतिम अवशेष ईसाई चर्च की ओर लगाया। मिशनरी स्कूलों में ईसाई धर्म के शिक्षण को प्रतिबंधित कर दिया गया। फिर प्रतिबंधित कर दिया गया और मिशनरियों ने द्वीप छोड़ना या भूमिगत होना शुरू कर दिया। 1830 के दशक के मध्य में, जिसे लैडलर ने ईसाइयों की न्यायिक हत्या कहा, उसकी एक श्रृंखला एक विशेष रूप से कुख्यात घटना के साथ शुरू हुई। 1836 में 14 ईसाइयों की शहादत, जिन्होंने अपने धर्म को छोड़ने के आदेशों का विरोध किया था। पश्चिमी प्रभाव का विरोध करने के अपने प्रयासों के बावजूद ranavalona का पश्चिम के प्रति एक अजीबोगरीब रवैया था। यह फ्रांसीसी जीवन था जिसने उसे मोहित किया। उसके पास फ्रांसीसी कपड़े पहने हुए दरबारी थे जो अक्सर विभिन्न युगों की शैलियों को मिलाते थे और वो हाथ पर एक पस्त पियानो रखती थी। कभी कभी आगंतुकों को इसे खेलने के लिए आमंत्रित करती थी। हालाँकि जब आर्थिक और राजनीतिक मामलों की बात आती है तो ranavalona पश्चिम के प्रबल शत्रु थे। अठारह में मेडागास्कर पर एक संयुक्त फ्रांसीसी और अंग्रेज़ी हमला बुरी तरह विफल रहा, क्योंकि यूरोपीय नाविक एक झूठे सामने वाले देसी किले से हैरान थे, जिसने बहुत अधिक महत्वपूर्ण संरचना को छुपाया था। अस्थायी रूप से कब्जा किए गए मालागासी ध्वज पर फ्रांसीसी और अंग्रेजी सैनिकों के बीच संघर्ष ने भी ranavalona की जीत में योगदान दिया। 21 यूरोपीय खोपड़ियों का एक सेट डंडे पर लगाया गया था और भविष्य के आक्रमणों को हतोत्साहित करने के लिए तटरेखा के साथ रखा गया था। हालांकि इस रानी को मेडागास्कर की पागल रानी भी कहा जाता था। ऐसा कहा जाता है कि ये रानी इतनी क्रूर महिला थी कि अगर उसे किसी भी व्यक्ति पर शक होता तो वो उसे उबलते हुए पानी में डलवा देती थी। इतना ही नहीं, अगर ये सब करके भी उसका मन नहीं भरता था तो वो उस व्यक्ति को जिंदा जला देती थी। और तो और शंका के चलते ये रानी लोगों को जिंदा भी दफना देती थी। ऐसा कहा जाता है कि उसके शासनकाल में मेडागास्कर की आबादी 50% से भी कम हो गई थी। हालांकि रानी ranavalona ने अपनी क्रूरता के कारण अपने देश को उपनिवेशवाद से बचाकर रखा हुआ था। देश विदेश की कोई भी कंपनियां यहाँ पर अपने बाजार लगाने से डरती थीं। ये रानी अपनी क्रूरता की बुलबुले पर हजारों मजदूरों और कैदियों से अपनी परियोजनाओं का निर्माण करवाती थी और परियोजना के पूर्ण होते ही उन मजदूरों को मौत के घाट उतार देती थी। रानी ranavalona वास्तव में काफी अच्छी रानी और नेता थी। उसने अपने देश की सांस्कृतिक विरासत को स्थिर बनाए रखने के लिए अपनी पूरी कोशिश की। हालांकि इस रानी ने खुद से अधिक शक्तिशाली विदेशी राष्ट्रों के खिलाफ अपने राज्य का बचाव किया, जो कि द्वीप के संसाधनों का लाभ उठाना चाहते थे। और तो और वो लोग मेडागास्कर को पूरी तरह से कवर करने के लिए अपने क्षेत्रों की ओर बढ़ने लगे थे। हालांकि रानी के अंतिम संस्कार में वहां रखे गन पाउडर के एक बैरल को गलती से आग लग गई और उसके द्वारा हुए विस्फोट ने वहां आए कई अंतिम संस्कारियों की हत्या कर दी। शायद रानी के शासनकाल के लिए ये एक उपयुक्त अंत था। तो दोस्तों, कैसा लगा हमारा आज का एपिसोड, हमें कमेंट करके बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि हमारा एपिसोड पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि हम आपके लिए रोज ही ऐसी वीडियोस लाते रहें। देखने के लिए शुक्रिया।